नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel trade target. आज हम जिस शेयर को डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही शानदार शेयर है और इस वक्त हमें एक थोड़ी थोड़ी एक ऐसी रेंज पे आ चुका है जहां पे हमें नजर रहना काफी इंपॉर्टेंट है, या फिर हम इसको रडार पे रख सकते हैं, सीख सकते हैं और उसके मोमेंट आने से पहले उसको कैप्चर करने की कोशिश कर सकते हैं। उससे पहले उसके रिटर्न देख लेते हैं। एक साल में शेयर ने आपके एक लाख को ऑलरेडी तीन लाख कर दिए, यानी कि चार लाख आपके पैसे बना दिए, तीन सौ परसेंट का ऑलमोस्ट ने रिटर्न दिए हैं। वही छह मंथ में आप देखोगे अठासी परसेंट का रिटर्न हो, तीन मंथ में तेरह परसेंट। बाकी असली बात यानी जहां असली चीज जहां बची हुई है वह है वन मंथ में, वन वीक में, यानी कि शेयर आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है। अच्छे शेयर हमें हमेशा उसी मौके की तलाश होती है ऐसे शेयरों में कि हमें अच्छे प्राइस पे मिले, डिस्काउंटेड प्राइस पे मिले, सो that हम उनको वैल्यू बाइंग कर सके। बाकी देखते हैं इसके फंडामेंटल कैसे हैं। हमने रिटर्न तो देखे, अच्छी है नहीं है, चार्ट पर भी बात करेंगे। जरा इस कंपनी के डेट टू इक्विटी रेशियो पे आप नजर डालिए, जीरो है। बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जिनके ऊपर डेट होता है लेकिन अच्छा परफॉर्म करती है। दूसरी कंपनी है जिनके ऊपर डेट भी नहीं होता और अच्छी भी परफॉर्म करती है। तो डिपेंड करता है कि हमें किस तरह से कौन सी कंपनी के ऊपर नजर रख, नजर बनाए रखना है, किनके ऊपर इन्वेस्टिंग करना है, ये हम सभी का पर्सनल वे हो सकता है। बट हमारी जो प्रेफरेंस होती है वो डेट फ्री होती है, तो उनमें से ये एक होता है। वहीं बात करें आरओसी, जो एक बेसिक पैरामीटर होता है किसी भी कंपनी को पिक करने का। आप समझ सकते हो यहाँ से पांच साल, तीन साल, एक साल में सारे पैरामीटर के ऊपर है, यानी दुगना आप कह कह सकते हैं। हम बोलते हैं कि एटलीस्ट बीस परसेंट से ऊपर हो अच्छी कंपनी, आप उसे बोल सकते हो। आप यहाँ देखिए किस तरह से इसने बेहतरीन है सारे के सारे पैरामीटर पे। आरओई रिटर्न ऑन इक्विटी के ऊपर आप देखिए पांच साल, तीन साल और एक साल में यहां भी आपको बिल्कुल अच्छे खासे नंबर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। ऑल्दो थोड़े से ग्राफ नीचे की तरफ आता हुआ नजर आ रहा है जो तैंतालीस से इकतीस, लेकिन उसके बाद भी देखिए ऐसी वैसी कंपनियों से काफी ऊपर है, जो अभी तक हमारे लिए टेंशन लेने की बात है नहीं। नेक्स्ट प्रॉफिट ग्रोथ, क्या कंपनी किस ग्रोथ के हिसाब से बढ़ रही, कंपनी में ग्रोथ है या फिर नहीं है, क्योंकि ग्रोथ कंपनी के ऊपर फोकस करना यह हमारा प्राइम ऑब्जेक्टिव है। तो आप देख सकते हो पांच साल में सेवेंटी परसेंट, तीन साल में और एक साल में किस तरह से कंपनी बढ़ रही है। मतलब यहां पर हमें अच्छी खासी ग्रोथ कंपनी की हम बात कर रहे हैं, अच्छी खासी ग्रोथ हमें दिख रही है। उसके बाद होता है सबसे इंपॉर्टेंट सेल्स ग्रोथ। पांच साल में पैंतीस परसेंट का सेल्स ग्रोथ, तीन साल में चालीस परसेंट और एक साल में पचास परसेंट। आप बहुत बार बहुत सारे यूट्यूब चैनल में या फिर आर्टिकल में पढ़ोगे जिस कंपनी का सेल्स ग्रोथ दस परसेंट या उससे ऊपर हो, बारह हो, पंद्रह हो, वो कंपनी अच्छी है, आप उसमें इन्वेस्टिंग कर सकते हैं। यहाँ आप समझ सकते हो जिस, जिस वीडियो में आप, जिस आर्टिकल में आप पढ़ रहे हो दस, दस परसेंट से ऊपर अच्छी है, यहाँ आपको पचास मिल रहा है, क्या लोगे? ये हमें सोचना पड़ेगा किस कंपनी में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं ताकि हम उसी हिसाब से हमें रिटर्न भी मिलेंगे फ्यूचर में। कितनी अच्छी कितनी बुरी ये चीजें हमें बताती है उसके बैलेंस शीट, तो उसको देखना हमें कभी नहीं भूलना चाहिए। सबसे पहले हम देखें दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस और टीटीएम यानी कि अभी तक का जिस तरह से अभी तक इसका जो रिजल्ट रहा है आपके सामने। सबसे पहले हम बात करेंगे सेल्स के बारे में। सेल्स इस कंपनी की बढ़ रही है या फिर नहीं बढ़ रही है, क्योंकि किसी भी कंपनी में अगर सेल्स नहीं आ रही, बाकी चाहे फिर चाहे हम जितनी मर्जी के चाहें एडवर्टाइजमेंट कर लें, तो उसके बाद वो सारी चीजें धरी की धरी रह जाती हैं। आपको one seven, one sixty seven C R की इसमें सेल्स दिख रही है। अगले साल 249, मार्च 20 में यानी अगले साल 2020 में 334 और अभी तक 455 के रिटर्न ये दे चुका है। क्या ले दो रिटर्न नहीं, सेल्स इसके नंबर है, यानी कि नंबर हमें अच्छे बेहतरीन बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं अगर बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो एक कंपनी का मेन होता है 46, 70, 88 और 115, ये भी आपको बढ़ते हुए नजर आ रहा है, जो हम दो, हमारे लिए दोनों पैरामीटर पॉजिटिव है। उसके बाद हमारे लिए होता है नेट प्रॉफिट, जिसे हम बोलते हैं शुद्ध मुनाफा, 28, 49, 66 एंड 92, यानी कि सारे के सारे ये नंबर हमें बढ़ते हुए जा रहे हैं। तो इसीलिए कह रहा हूँ कंपनी बहुत ही शानदार है। हम सभी हमें जानते हैं, जो इस कंपनी के बारे में जानते हैं वो तो हम सभी जानते हैं, जो नहीं जानते उन्हें समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर जिस चीज को हमने अपनी अभी हमने जस्ट बैलेंस शीट में देखा, अगर उसको हम इस फॉर्म में देखें, ग्राफिकल फॉर्म में, तो आपको क्लियरली समझ में आ रहा है 2017, 18, 19, 20 ये चार सालों में किस तरह से इस कंपनी के जो रेवेन्यू है, दिस इज रेवेन्यू किस तरह से बढ़ रहा है, and this one is profit, profit किस तरह से बढ़ रहा है। तो कंपनी आपको कैसा काम कर रही है आपके सामने विजिबल है। इन सब के बाद अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न पर नजर डालें एक, तो आप देखोगे प्रमोटर के पास 62% की होल्डिंग है नहीं, यानी कि मेजोरिटी जो होल्डिंग है वो प्रमोटर के पास ही है, वो अच्छी बात है। प्रमोटर खुद मेहनत करेंगे तो डेफिनेटली कंपनी को और भी आगे लेके जाएंगे। एफआईएस के पास 17% की करंट में होल्डिंग है, डीआईएस के पास 6% के आसपास, यानी आप कह सकते हो 7%, एंड बाकी पब्लिक के पास कितना है वो आप इजीली यहां पर देख सकते हो। ये है ओवरऑल इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। लेकिन हम ओवरऑल जो हमने शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा उसको से 2020 में देखें किस तरह से काम हुआ था पिछले, पिछले चार क्वार्टर में, आप यहां देख सकते हो। प्रमोटर की जो है वो 68 से 62 उन्होंने अपनी हल्की से होल्डिंग को कम किया है, काटा है, बेचा है, लेकिन खरीद कौन रहा है आप देख सकते हो बड़े प्लेयर। एफ आई सेवन था पिछले जून में और अभी होते होते 17 हो चुका है, यानी कि 10% की उन्होंने होल्डिंग खरीदा है। इन्होंने 2% के आसपास बेचा है, थोड़ा बेचा है, दो नहीं, 68 से 62 बेचा है, लेकिन इन्होंने 10% के आसपास खरीदा है। बाकी डीआईएस ने हल्का सा बेचा है, 10 से इन्होंने ऑलमोस्ट 7 कर दिया है, यानी कि मेजोरिटी जो स्टॉक है, स्टॉक अभी जो खरीद रहे हैं, जो बुलिश दिख रहे हैं, वो एफआईएस दिख रहे हैं हमें एज ऑफ now. मार्केट में बैठे एनालिस्ट की अगर सुने इस वक्त इस शेयर के ऊपर 33% एनालिस्ट बुलिश है, तो एक बार आपको क्या करना है, एक आपको अपनी एनालिसिस जरूर करनी है एंड आपके जो भी फाइनेंशियल एडवाइजर हैं जिनसे आप पूछते हैं, जिनके जिनसे पूछने के बाद आप इन्वेस्टिंग या फिर ट्रेडिंग करते हैं, उनसे एक बार जरूर पूछ लीजिएगा। ये सब होने के बाद एक बार आप बात कर लेते हैं एफले के बारे में। हाँ जी, हम जानते हैं एफले, आप सभी जानते हैं इसके बारे में, बहुत ही शानदार शेयर है। पिछले, पिछले कोविड के टाइम से यानी मार्च से लेकर अभी तक बहुत ही गजब का रिटर्न दे चुका है, आपके सामने क्लियरली है। अभी काफी टाइम से कंसोलिडेशन फेज में चल रहा है, मार्केट भी चल रही है, ये भी चल रहा है, लेकिन ये कंसोलिडेशन फेज बहुत जल्दी ओवर यहां से हो सकता है, तो इसलिए इसको रडार पर रहना काफी इंपॉर्टेंट है। ये जरूरी नहीं है हम जितने भी शेयर डिस्कस करते हैं सारे लेने ही है मार्केट में, बट ये काफी इंपॉर्टेंट है, जितने भी शेयर हैं उन सबसे कुछ ना कुछ सीख सकते हैं, उनके पैटर्न से, उनके बिहेवियर से। हर शेयर का एक अपना बिहेवियर होता है और किस तरह से कंसोलिडेशन पीरियड खत्म होता है, शुरू होता है, वो बहुत सारी चीजें हम सीख सकते हैं। इसमें हमें क्या होता हुआ दिख रहा है पहले ये समझते हैं।
ये शेयर आप देखोगे फेब में यहाँ था, ये फेब सिर्फ इसी साल की बात है फेब, और ये अप्रैल अभी चल रहा है, यानी मई चल रहा है अभी। ये आपको दो तीन महीने का, पिछले चार महीने का फेब, मार्च, अप्रैल, मई का डेटा है आपके सामने। किस तरह से मैं रैली आई क्लियरली आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अभी क्या हुआ, जैसे ही ये मार्च में आया था, मार्च में इसने यहाँ तक भागा था, उसके बाद से अभी तक ये शेयर एक कंसोलिडेशन फेज में चला गया। ऐसा नहीं करेक्ट हो चुका यहाँ से कि ऊपर के लेवल से बीस, पचास, बीस, तीस, चालीस परसेंट करेक्ट हो चुका, जी नहीं, एक कंसोलिडेशन फेज चल रहा है, मार्केट भी चल रहा है तो ये भी, और जिस तरह से अभी रैली है उसके बाद थोड़ा कूल ऑफ होना तो बनता ही है मार्केट में। तो यहाँ से अभी आप देखोगे जो red line and green line आपको दिख रही है, इसको ट्वेंटी और फिफ्टी डे ईएमए, इस वक्त ये शेयर दोनों के नीचे चल रहा है, दोनों, दोनों मूविंग एवरेज के नीचे चल रहा है। यानी शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा आप कह सकते हो थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग या फिर थोड़ा सा कंसोलिडेशन या फिर बियरिश हो चुका है, हो चुका है। लेकिन इसके जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रहे हैं, आप ये लेवल को जरा देखिए, ये जो लेवल्स हैं इसके, जहां से शेयर बार बार अभी तक इसको रिस्पेक्ट कर रहा है, ये वही लेवल है। ये आपको अराउंड मिलेंगे 5100 के आसपास। अगर ये शेयर आपको यहां से किसी भी गिरावट में मिलता है, जो इसका फर्स्ट सपोर्ट आ रहा है, ऐसा नहीं कि इससे नीचे जा ही नहीं सकता, कोई लिख के दे सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं। मार्केट है, मार्केट में हमको दोनों तरफ की जो, जो, जो पोजीशन है उसको लेके चलना होता है माइंड में। लेकिन जिस हिसाब से इसका बिहेवियर रहा है उस हिसाब से हम उसको प्रिडिक्ट करने की कोशिश करेंगे। इसके लिए पहला जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो 5100 से लेकर 5000 के बीच, बीच की जो रेंज एक ऐसी है जिसकी बाइंग रेंज निकल के आ रही है। अगर उसके बाद भी ये फर्दर गिरता है तब डेफिनेटली आपको जब वो ब्रेक होता है तब आपको जो येलो लाइन है इसके मूविंग एवरेज तब उसके आसपास आते हुए दिखेंगे, जो आपको 4800 से लेकर 4900 के बीच में आते हुए दिखेगा। यानी कि 800 तो नहीं, लेकिन जो उसका नेक्स्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है 4800 से लेकर 4900 के बीच में वो एक सपोर्ट है जहां ये रुकने की कोशिश करेगा। शेयर अभी भी बहुत ज्यादा गिरा नहीं है, भागा नहीं है, आपको एक अच्छे खासे रेट पे मिल रहा है। अदरवाइज नीचे के लेवल तो हमने डिस्कस कर ही दिए। अगर ये यहाँ से ऊपर जाता है, नजर तो हमारी रहना काफी इंपॉर्टेंट है, तो डेफिनेटली हमारे टारगेट क्या हो सकता है आप ये समझिए इसको किस तरह से इसने पास का रिटर्न अभी आपको दिखाया था, किस तरह से रिटर्न दिए। डेफिनेटली शेयर इस तरह से काम करता है, इसका बिजनेस मॉडल ऐसा है कि हमें आने वाले टाइम में और भी यहाँ से आज ये 6000 के लेवल है उससे भी ऊपर जाता हुआ नजर आएगा, क्योंकि कुछ ही वक्त पहले ये 6000 के लेवल से भी ऊपर था, अभी हमें ऑलमोस्ट 5200 के लेवल पे मिला है, यानी वहां से हमें कुछ एक डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है। तो ये नीचे के लेवल है और उसके बाद जब ये जाना शुरू करेगा तो आपको सबसे पहले इसका टारगेट निकल के आया 6000, और एक बार 6000 ब्रेक करता है तो आप समझ सकते हो इसकी रैली किस तरह से आती है। ये शेयर ऐसा है कि आधा परसेंट एक परसेंट भागता नहीं है हर दिन में, इसकी जो मूवमेंट होती है थोड़ी तेज होती है और गिरावट भी कुछ वैसे ही होती है, लेकिन इसकी मूवमेंट ज्यादा तेज होती है, वो हमने रिटर्न के बेसिस पे देख लिया है। प्लस जो लोग मार्केट में रेगुलर बेसिस पे ट्रेड करते होंगे, पिछले मार्च से लेकर अभी तक का मार्च तक आपने देखा होगा किस तरह से अपने शेयर होल्डर को इसने मालामाल किया है, तो उसी हिसाब से इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं आगे भी। प्लस आपको इसका बिजनेस मॉडल पता ही होगा। अगर आपके पास Demat account नहीं है, डिस्क्रिप्शन।